हेलो, तो अभी आईटीआर भरने का टाइम आया है दोस्तों। तो हम लोग आईटीआर भरने से पहले बहुत सारी चीज़ें समझ लेंगे। अगर आप New Regime से भरने वाले हो तो आपको, आपके लिए ये video बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। तो आप इस चीज़ को देख लीजिए, क्योंकि बहुत लोगों को पता नहीं होता। लोग बोलते हैं कि New Regime में तो कोई डिडक्शन नहीं है, न्यू रीजन, New Regime में तो कुछ हम exemption नहीं ले सकते, कुछ भी नहीं ले सकते। तो ऐसी बात नहीं है। आ, मैं आपको आज ग्यारह फायदे बताऊंगी इस New Regime के, तो आप एंड तक video को देखना, ओके। अब देखो, पहले हम लोग समझते हैं New Regime और Old Regime का slab rate, ओके। आप भी, आपके स्क्रीन पे ये अवेलेबल होगा कि ये Old Regime का है, ढाई लाख से तीन लाख तक पाँच परसेंट तक है और ढाई लाख पे कोई टैक्स नहीं है, ओके। और New Regime में आपका तीन लाख तक का है, मतलब अगर Old Regime से अगर आप Income tax return भरना चाहते हो तो आपका ढाई लाख तक slab rate है और New Regime से करें तो तीन लाख तक आपका slab rate आपको मिलेगा, ओके। अब यहाँ पे देखिए तीन पे पाँच, यहाँ पे जीरो है, फिर तीन से पाँच में ये पाँच परसेंट है, इधर भी पाँच परसेंट है, ठीक है। पाँच से छः में Old Regime में ट्वेंटी परसेंट हो गया, लेकिन यहाँ पे पाँच परसेंट है New Regime में। फिर छः लाख से नौ लाख में ट्वेंटी परसेंट है Old Regime में और New Regime में है आपका टेन परसेंट। नाइन से टेन में आपका ट्वेंटी परसेंट है Old Regime में, फिफ्टीन परसेंट है New Regime में। और टेन से ट्वेल्व में थर्टीन, थर्टी परसेंट है Old Regime में, फिफ्टीन परसेंट है New Regime में। और ट्वेल्व, ट्वेल्व से पंद्रह, बारह लाख से पंद्रह लाख से तीस परसेंट, फिर यहाँ पे बीस परसेंट है। अब यहाँ पे पंद्रह लाख से एबव अगर आप जाते हो तो तीस परसेंट दोनों चीज में है, ओके। आप इतना पहले समझ जाइए। अब ये चीजें सीनियर सिटीजन मतलब एबव सिक्सटी इयर्स और सुपर सीनियर सिटीजन, ये दोनों में हमारे सिर्फ और सिर्फ Old Regime में इसका exemption है। जैसे कि सुपर सीनियर सिटीजन का तीन लाख रुपए slab rate है और सुपर सीनियर सिटीजन है अगर एटी से आप एबव हो तो पाँच लाख का आपको एग्जाम कर दिया जाएगा, ठीक है। और ये सारी चीजें एप्लीकेबल है बोथ न्यू और Old Regime का, इंडिविजुअल और H U F, B O I, A O P, A J P. पहले हमारा New Regime जब था तो आ, सिर्फ और सिर्फ इंडिविजुअल और एच यू एफ के लिए था, अब ये सारे के लिए हो चुका है। इतना आपको समझ में आ गया। तो अब rebate की बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमको Old Regime में एटी सेवन ए का rebate मिलता था, फाइव लाख, फाइव लाख पे हमको कोई टैक्स नहीं देना पड़ता था। रीजन बीइंग कि पाँच लाख अगर आप टैक्स निकालते थे तो आपका बारह हजार पाँच सौ रुपये टैक्स निकल के आता था वो बारह हजार पाँच सौ अब rebate के तौर पे वो हमारा डिडक्ट हो जाता था। अब New Regime में क्या हुआ है, सात लाख का आ चुका है, सात लाख पे आपका पच्चीस हजार का टैक्स बनता है, तो उस पच्चीस हजार को आपको New Regime से अगर है तो आपको पच्चीस हजार का rebate मिलेगा, विच एवर इज लोअर, यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद rebate मैंने बात कर ली, मार्जिनल रिलीफ के बारे में बात करते हैं। मार्जिनल रिलीफ दोस्तों, अब एक यहाँ पे देखो सेवन लाख से अगर New Regime की बात है, Old Regime में भी है लेकिन अभी हम लोग New Regime की बात कर रहे हैं तो उस पर हम करेंगे। तो देखो सात लाख पे मान के चलो अगर आपका हुआ टोटल सात लाख एक हजार का आपका उस पे टैक्स बनाना है, ओके, तो सात लाख पे तो कोई टैक्स नहीं है, एक हजार के लिए आपका पच्चीस हजार एक सौ का टैक्स बन जाता है, ठीक है। तो आप सोचिए कि ये सिर्फ एक हजार के लिए क्या आप टैक्स देना चाहोगे? नहीं, क्योंकि यही यही आपको सरकार ने रिलीफ दिया कि अगर आपका एक हजार का जैसे सात मतलब कुछ पॉइंट कुछ थाउजेंड में अगर आपका कुछ टैक्स बढ़ जाता है सेवन लाख के ऊपर, तो आपको सिर्फ और सिर्फ जितना बढ़ा है उतना ही टैक्स देना होगा, बाकी कुछ नहीं। जैसे लिखा है, अब मैंने यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे समझाया है कि ओनली मतलब अगर एक हजार बढ़ा है तो एक हजार आप टैक्स दे दोगे, कोई दिक्कत नहीं है, समझ लिया। फिर उसके बाद आते हैं डिडक्शंस अलाउंस पे। अब स्टैंडर्ड डिडक्शंस है पचास हजार, मतलब पचास हजार स्टैंडर्ड डिडक्शंस ओल्ड में तो ले ही सकते हो आप, New Regime में भी ले सकते हो। इंडिविजुअल अगर आपका सैलरी है या पेंशन है तो उस दोनों पे आपका पचास हजार का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा। अब आता है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। अब जैसे अगर आपका हाउस प्रॉपर्टी लेट आउट है, मतलब आप आपने रेंट पे दिया है, तो उसका जो रेंट पे दिया है और उस हाउसिंग पे आपने जो लोन लिया है, ठीक है, उस लोन का जो इंटरेस्ट आएगा वो आपको अलाउड अलाउड होगा New Regime में, समझ गए। ये चीज ये डिडक्शन किसी को पता नहीं होता है, लेकिन मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपका हाउसिंग लोन आपने ले रखा है और उस हाउस को आपने रेंट पे दिया हुआ है और उसका इंटरेस्ट जो आपको पे करना पड़ रहा है हाउसिंग लोन में, उस इंटरेस्ट को आप डिडक्शन के तौर पे New Regime में ले सकते हो, ओके। फिर थर्ड आता है family pension, section 57, deductions allowed पंद्रह हजार। फैमिली पेंशन में आपको पंद्रह हजार का डिडक्शन मिलेगा, या तो फिर one third pension whichever is lower, okay. फिर फोर्थ आता है सेक्शन एटी सी सी एच, मतलब ये अग्नि अग्निवीर कॉर्पोरेट फंड में अगर आपने कंट्रीब्यूशन किया हुआ है तो उस कंट्रीब्यूशन का आपको New Regime में डिडक्शंस मिल जाएगा। फिर सेक्शन 80CC के अंडर में अगर आपके एम्प्लॉयर ने इसके अंडर में कंट्रीब्यूशन मतलब किया है पेंशन फंड में, वो भी New Regime में, तो ये आपके New Regime में अलाउड होगा। इसका कंट्रीब्यूशन जो भी आपने पेंशन फंड में किया है तो आपको इसका अलाउंसेस मिलेगा। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बताई दोस्तों। अब फिर क्या आता है, अब exemption की बात करते हैं। Exemption में जैसे ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस हुआ, ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस फॉर एम्प्लॉय टूर, जैसे आप अगर अपने एम्प्लॉय को, जैसे एम्प्लॉय को हम लोग देते हैं ट्रांसपोर्ट अलाउंस के लिए, मतलब फॉर द ऑफिस पर्पस के लिए, तो उसमें हमारा जो भी exemption मिलेगा। फिर retirement and leave encashment and VRS, ये सब सारी चीज़ों में दोस्तों आपको exemption मिलेगा। इतना स, इतना सब कुछ मैंने बताया, आप इस चीज़ को यूज़ करिएगा। अगर आप New Regime से हैं तो बहुत ही आप, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में। अगर आप, आपको अच्छा लगा हो और मेरे से कुछ छूट गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि मेरे से क्या छूट गया है। मैंने तो अपनी तरफ से ज़्यादा सब कुछ कवर अप किया हुआ है, बट मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you so much. ऐसे ही प्यार देते रहिए, लाइक सब्सक्राइब करिए। Thank you.